इस वक्त मोशम को लेकर बड़ी अप्डेट आ चुकी है राजसान में लगातार भारी भारीज का अलट जारी हो चुका है बता दे चले तीन दिन के दोरान 16 जिलों में बरसाद का अलट जारी हो चुका है राजसान में बारिज का दूर लगातार जोरी है पिछले 24 गंटे के दोरान तीन जिलों में सबसे बारी वर्षा देखने को मिली टॉंक स्वाइमादुपूर अजमेर में तेज बारिश हुई पिछले 25 से दिन के अंदर चाड़ी से ज्यादा चोटे बड़े बांदों में पानी आने से आवर्पल हो गए और मौसम के अंदर के मुताबिक फिछले 24 गंटे के दोरान समसे ज्यादा बरसाद अजमेर अगर आप राजस्तान से हो तो आप इस वीडियो को अभी से जल्दी से लाइक कर देना और चैनल पर नए तुरंत आप इस चैनल को सस्क्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को जरूर दबा दे ताकि आपको वीडियो डालते हैं नोटिफिक्सन मिलता रहे और आप जहां कई विरेत हो अपने जिले का नाम कॉमेट बोक्स में जरूर लिखें जैपूर शिरोई परताब गडपाली समय सदस्ट जिलों में बारी बरसाद हुई और कई जगों पर जल बराव की इस्तिती बेदा हो चुकी है तो चलिए अब जान लेते आगे कैसा रहेगा मोसम जैपूर मोसम वाग ने आज दकिछिन फूर विराजितान के कैई जिलो में बारी वर्षा होने की संभावना जताते हो एक दो जिलोग में अत्यंत बारी वर्स होने की संभावना मौसवाग ने बताईया बुंदी कोटा बारा जलावाड चितोडगड रासमन उद्यपूर डूंगरपूर बांसवाड परताब गडवे बेलवाड़ जिले में काई कई बारी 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 तो एक दो इस्तानों पर अत्थी बारी बारी होने की संभावना है जबके 26 जुलाई की बात करें तो अजमेर बेलवाड़ा बुंदी टॉंक रासमन शिरोई उद्यपूर पाली जोद्पूर समयत कई अन्य चेक्त्रों पैं बारिस का दोर लगातार जारी रेका सत्ताई जुलाई को अलु और जुन जुनु शिक्कर और को में अच्छी का सबसाथ देखी जा सकती है मौसम की हर अपडेट के लिए चैनल को सबस्क्राइब करें ताकि आपको हर अपडेट में सबस्क्राइब करें